इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेगी, किसी के साथ समझौता नहीं करेगी। तो आज की राजनीति में इस तरह का बयान देना, उससे कार्यकर्ता निराश होता है। श्री कांशीराम जी पैदा हुए थे और उन्होंने पूरे संघर्ष के ज़रिए पूरे समाज को संगठित कर दिया था और हम दिल्ली की सत्ता के बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए थे दुर्भाग्यवश। तो Z+ security अगर चंद्रशेखर जी को मिल गई तो हमारा जो दबा कुचला समाज गांव में पड़ा उसके लिए Z+ security कहाँ से आएगी? भाई जवाब तो दो देश को, ये गृह युद्ध की स्थिति कैसे पहुंच गई है? अगर इसी तरह रहा तो गृह युद्ध तो फिर कहीं भी हो सकता है। जो इतना इनएफिशिएंट निकम्मा मुख्यमंत्री है उसको क्यों नहीं उठाया अब तक?
सर क्या कहेंगे, अभी 2024 में जिस तरीके के हालात हैं, क्या लग रहा है बहुजन सत्ता के कितने करीब है?
बहुजन के लिए और बहुजन समाज के लिए सत्ता एक संघर्ष है। हम नहीं कह सकते कि कितने दूर हम पहुंचेंगे इस सत्ता प्राप्ति की लड़ाई में या कितनी सफलता हमको मिलेगी, लेकिन संघर्ष करने के लिए हम तैयार हैं, समाज को संगठित करने के लिए हम तैयार हैं। जैसे आज का आपने फंक्शन देखा भारतीय समाज निर्माण संघ का, तो इन संगठनों के जरिए समाज को तैयार किया जा रहा है। बाबा साहेब की विचारधारा, फूले साहब की विचारधारा, कांशीराम की विचारधारा, शाहू जी महाराज की विचारधारा को घर घर तक पहुंचाया जा रहा है। समाज जब इन अपने महापुरुषों के बारे में अच्छी तरह समझने लगेगा, उनकी विचारधारा को समझने लगेगा, तो जो सच्चे लोग हैं राजनीति में, जो एक सच्ची राजनीति समाज के उत्थान के लिए करना चाहते हैं, अपने उत्थान के लिए नहीं, तो वो जब इनके पास अपना कार्यक्रम लेके जाएंगे, अपना प्रोग्राम लेके जाएंगे, तो जब ऑलरेडी हमारा समाज तैयार होगा तो सत्ता की लड़ाई में ज़्यादा मुश्किल होने वाली हम।
क्या कहेंगे सर, इतने बड़े बड़े लीडर हैं, मायावती हैं, चंद्रशेखर हैं, स्टालिन हैं, केसीआर हैं, तमाम जो हैं वो आइडियोलॉजी है उनकी, बहुजन की आइडियोलॉजी है, लेकिन उसके बाद भी एक मंच पे नहीं है तमाम लोग, क्या कहना चाहेंगे इसको लेकर?
हाँ, जो आपने स्टालिन साहब का नाम लिया, मायावती का नाम लिया, ये तो अपने बहुजन समाज के लोग हैं, लेकिन केसीआर तो इसमें नहीं आता है। केसीआर तो अपनी हिंदू आइडियोलॉजी पे चलता है। तो मायावती जी का मतलब ये है कि वो अब थोड़ा सा सक्रिय इतने नहीं रह गए हैं। अभी उन्होंने एक बयान भी दिया है कि वो स्वयं उनकी पार्टी इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेगी, किसी के साथ समझौता नहीं करेगी। तो आज की राजनीति में इस तरह का बयान देना, उससे कार्यकर्ता निराश होता है और मुझे लगता है कि अब वो ज़्यादा इतना जोर नहीं लगाना चाहती हैं। और जो स्टालिन साहब हैं वो तो अब सत्ता में हैं ही हैं। अभी हाल ही में हमने बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी ने दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना किया था तमाम मुद्दों के लिए, बहुजन समाज के तमाम मुद्दों को उठाने के लिए, मणिपुर की हिंसा के लिए। और उससे अगले दिन ये 26 तारीख को हमने कार्यक्रम किया था जंतर मंतर पे, पूरा बहुत ज़बरदस्त कार्यक्रम आ, बहुत लोग आए थे। और फिर 27 तारीख को हमने संविधान परिषद करी थी अंबेडकर भवन रानी झांसी रोड पे, उसमें भी समाज के मुद्दे डिस्कस हुए। उसमें जो तमिलनाडु से VCK party के दो जो चुने हुए सांसद हैं, डॉक्टर रवि कुमार और डॉक्टर तिरुमावलवन, वो भी आए थे। और पूर्व मंत्री राजेंद्र पाल जी, हम लोग थे। हमारे जो बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं एडवोकेट डॉक्टर सुरेश माने जी, जो पूर्व में बॉम्बे यूनिवर्सिटी के लॉ के हेड ऑफ the department रह चुके हैं, बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रहे हैं 20 साल तक, कांशीराम जी के बहुत सहयोगी हैं, पक्के अम्बेडकरवादी हैं, संघर्ष कर रहे हैं। तो ये सारी बातें उठाई गई। तो वहाँ पे एक तय हुआ है कि जो हम सब बाबा साहब के सोल्जर हैं, सैनिक हैं, और इसमें लड़ाई को सब मिलजुल कर लड़ेंगे, जिसमें एक नबा कुमार सरानिया जी भी हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब समाज।
लेकिन आज़ादी के इतने सालों बाद भी बहुजन सत्ता से इतना दूर है, मुख्यमंत्री वो दे चुका है लेकिन सत्ता से इतना दूर है, वो प्रधानमंत्री की कुर्सी तक नहीं पहुंच पाया। क्या कारण रहे होंगे?
ये हमारा दुर्भाग्य है कि बड़ी मुश्किल से हमारे समाज में एक महापुरुष जो लेटेस्ट श्री कांशीराम जी पैदा हुए थे और उन्होंने पूरे संघर्ष के ज़रिए पूरे समाज को संगठित कर दिया था और हम दिल्ली की सत्ता के बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए थे। दुर्भाग्यवश वो बीमार हो गए और उनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद, उनकी मृत्यु के बाद कारवां जो है वो थोड़ा थम सा गया है, थोड़ा बिखर गया है। तो ये तो उतार चढ़ाव राजनीति में आते हैं, लेकिन सभी लोग संगठित करने की कोशिश कर रहे हैं। मायावती जी भी चलो काम कर रही हैं, और लेकिन अब उनका थोड़ा सा जो है वो इतना इंटरेस्ट नहीं है, डाउनफॉल है।
डाउनफॉल कह सकते
तो हम जो है इसके लिए डॉक्टर सुरेश माने जो अनुभवी हैं और बहुजन समाज से बिल्कुल जुड़े हुए हैं
हैं। लेकिन अभी जो बहुजन समाज है वो लगातार चंद्रशेखर और मायावती जी को देख रहा है और उत्तर प्रदेश की सत्ता में कहीं ना कहीं
जी को तो हम कुछ नहीं कहना चाहते उनके बारे में। उन्होंने यहाँ प्रदर्शन किया था, अच्छा प्रदर्शन हुआ उनका, और वो अपनी Z+ security मांगने के लिए उनका प्रदर्शन था। तो Z+ security अगर चंद्रशेखर जी को मिल गई तो हमारा जो दबा कुचला समाज गांव में पड़ा उसके लिए Z+ security कहाँ से आएगी? तो ये हमारी लड़ाई इंडिविजुअलिस्टिक नहीं है, ये व्यक्तिवादी लड़ाई नहीं है। नहीं, राजनीतिक तौर पे भी शायद उनका बयान है कि वो जो RLD है उसकी टिकट पे चुनाव लड़ेंगे। क्यों? अपनी पार्टी है उनकी, उस पर चुनाव क्यों नहीं लड़ना चाहते? तो मतलब अपना चुनाव लड़ेंगे, ठीक है, MP भी बन सकते हैं, अच्छी बात है, हम तो उनको मुबारकबाद देते हैं, MP बने वो, लेकिन एक सिद्धांतिक लड़ाई लड़ें, अपनी पार्टी जब बनाई है उससे लड़ें, जो भी है। अगर अपना दम दिखाएं, जमकर लड़ें। हम तो चाहते हैं, हम तो सपोर्ट करना, लेकिन जो बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी है डॉक्टर माने की, वो एक बाबा साहेब और कांशीराम के पूरे सिद्धांतों पे चलते हुए मुद्दों के ऊपर लड़ाई लड़ रही है, भाजपा को घेर रही है, जो इस देश में हिंदू राष्ट्र स्थापित करना चाहती है भाजपा, उसको घेर रही है। और मणिपुर की हिंसा पे सभी लोग चुप हैं, मोदी जी भी चुप हैं। भाई जवाब तो दो देश को, ये गृह युद्ध की स्थिति कैसे पहुंच गई है? अगर इसी तरह रहा तो गृह युद्ध तो फिर कहीं भी हो सकता है।
लेकिन 30 सेकंड बोले तो है मणिपुर हिंसा,
अब वो पता नहीं ऐसे ही दिखाने के लिए बोले हैं, लेकिन बड़े बड़े लंबे लंबे भाषण देते हैं, तो कुछ सोल्यूशन तो नहीं उन्होंने बताया भाई हम इसका, और निकला भी नहीं सोल्यूशन अभी तक। मुख्यमंत्री हटा दिया नहीं, मणिपुर का मुख्यमंत्री हटा दिया नहीं हटाया ना।
काफ़ी गुस्से में है।
जो इतना इनएफिशिएंट निकम्मा मुख्यमंत्री है उसको क्यों नहीं हटाया अब तक? भाई लॉ एंड ऑर्डर जो है वो स्टेट सब्जेक्ट है हमारे संविधान के मुताबिक, और स्टेट की जिम्मेवारी है, मणिपुर की जिम्मेवारी है अपने लॉ एंड ऑर्डर को संभाले। तो इस निकम्मे मुख्यमंत्री को क्यों नहीं हटाया अभी तक? इसको हटाना चाहिए ना। कोई अच्छा डायनामिक मुख्यमंत्री जो एक्शन ले, जो कंट्रोल करे सिचुएशन को, उसको वहाँ पे लगाना चाहिए, नियुक्त करना चाहिए। लेकिन इसके पीछे क्या राजनीति है ये तो सब दुनिया समझ रही है।
तो जो बाबा साहब ने कहा था कि 21वीं सदी बहुजनों की होगी, तो क्या लग रहा है 21वीं सदी में होगी?
बिल्कुल होगी बहुजनों की 21वीं सदी। हम जिंदा हैं अभी, मरे नहीं हैं, ठीक है ना। हम लड़ रहे हैं, सड़कों पे भी संघर्ष कर रहे हैं, और सच्चा एक राजनीतिक विकल्प भी देने की कोशिश कर रहे हैं समाज को, और ये लड़ाई जीतेंगे हम, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ।